Hello everyone, मेरा नाम इमरान है और आप देख रहे हैं Eminent Arts Academy. तो आज हम क्लास 6th की book A Pact With the Sun उसका चैप्टर नंबर 8 पढ़ेंगे, जिसका नाम भी यही है A Pact with the Sun. Pact होता है समझौता, जो कि एक सन सूरज के साथ किया जाता है। वो कौन सा समझौता होता है, चलिए समझने की कोशिश करते हैं। Shaida's mother has not received proper medical treatment for her complaints. Shaida की जो माँ होती है उन्हें सही से मेडिकल ट्रीटमेंट नहीं मिल पाता, उन्हें सही इलाज नहीं मिल पाता उनकी कंप्लेंट्स का। जो बीमारी की शिकायत करती है, जो जो बीमारी बताती है, उस बीमारी का शहीदा की माँ को अच्छा सा ट्रीटमेंट नहीं मिल पाता। She is denied healthy food, sunshine and fresh air. उनको हेल्दी फूड खाने से भी मना, हेल्दी फूड खाने से भी मना कर दिया गया था। सनशाइन यानी कि सूरज की रोशनी से भी मना कर दिया था कि आप सूरज की रोशनी तक में नहीं आ सकते और फ्रेश एयर भी नहीं ले सकते, ऐसा कई चिकित्सकों ने कहा था। एट लास्ट आखिरी में she consult a good physician. Physician होता है डॉक्टर, चिकित्सक, जो भी ट्रीटमेंट करता हो हमारी बीमारियों का वो। तो आखिरी में वो एक अच्छे डॉक्टर से कंसल्ट करती है, मतलब उससे ट्रीटमेंट लेती है। Who gives her effective medicine and sound advice, और वो उसे बहुत अच्छी दवाइयाँ देता है और अच्छी सलाह भी देता है। इसी के बारे में डिटेल में स्टोरी है, तो चलिए स्टोरी को रीड करते हैं। Shaida's mother had been ailing for a long time. Shaida की जो माँ होती है वो कई लंबे समय से बीमार है, बीमार थी। Fever, cough, body ache, painful joints and what not. उनको क्या क्या था? फीवर था, कफ खांसी थी, बॉडी एक शरीर में दर्द, पेनफुल जॉइंट उनके जो जॉइंट्स थे उनमें भी काफ़ी पेन रहता था, और भी न जाने बहुत कुछ। Treated by a variety of physician for a weeks. उन्होंने कई चिकित्सकों को दिखाया, कई डॉक्टर्स को दिखाया कई हफ्तों तक। She often showed sign of improvement but soon relapsed into her old sick self. वो शुरुआत में जब चिकित्सक से दिखाती थी तो स्टार्टिंग में तो ठीक हो जाती थी और फिर बाद में कुछ दिनों बाद वापस वैसी ही हालत उनकी हो जाती थी जैसी पहले थी। One complaint sub substituted by another. एक शिकायत होती है उसके बाद दूसरी शिकायत स्टार्ट हो जाती है, एक बीमारी ठीक होती है दूसरी शुरू हो जाती है। Though weeks though weak and colourless she was forbidden normal food and was under strict order to remain perpetually confined to her small dingy room with doors and windows fastened, deprived of sunshine and fresh air.
हालांकि वो काफ़ी बीमार हो चुकी थी, काफ़ी कमज़ोर हो चुकी थी, कलरलेस यानी चेहरे की रंग, चेहरे का रंग बिल्कुल उड़ चुका था। उनको मना कर दिया गया था नॉर्मल खाना खाने से, यानी कि वो कुछ जैसे हम आम दिनचर्या की चीज़ें खाते हैं वो नहीं खा सकती थी वो। और वो एक स्ट्रिक्ट ऑर्डर में थी कि वो रिमेन वहीं पे रहेगी, एक छोटे से कमरे में जो कि एक डिंजी गंदा सा रूम में रहेगी, मतलब जहाँ पे लाइट नहीं आती हो, स-, गंदे से रूम के अंदर, और डोर्स तक नहीं खोल सकती, दरवाजे नहीं खोल सकती, विंडो भी नहीं खोल सकती। वो डिप्राइव्ड रहेगी सनशाइन से, यानी सूरज की रोशनी तक नहीं ले सकती और फ्रेश एयर तक नहीं ले सकती। ऐसी, अ, सलाह उसे डॉक्टर देते हैं। ये सब डॉक्टर करने के लिए कहते हैं। फिर क्या होता है, when she became critical, जब उनकी हालत ख़राब हो जाती है शहीदा की माँ की, तो her relatives and neighbours persuaded her to consult a specialist even though his fee was likely to be high. जब उनकी हालत बहुत ही ज़्यादा क्रिटिकल हो जाती है, यानी कि बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो जाती है, तो उसके जो रिलेटिव्स होते हैं और जो नेबर्स होते हैं वो बोलते हैं कि एक अच्छे डॉक्टर से दिखाओ, एक स्पेशलिस्ट से दिखाओ जिसकी फ़ीस थोड़ी ज़्यादा हो सकती है, लेकिन दिखाओ उन्हीं से, उन्हीं से आप अपना इलाज करवाओ। Life is more precious than money. बस उनसे समझाते हैं कि जो ज़िंदगी है हमारी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी प्रीसियस है, अ, कीमती है हमारे पैसों से। Then said Saida's mother was poor but she had heeded their advice and sold a few trinkets, trinkets to pay the doctor's fee and the cost of the medicine. हालांकि वो बहुत ही ज़्यादा गरीब होती है सईदा की माँ, लेकिन फिर भी वो क्या करती है, अपने कुछ जेवर बेच देती है और ताकि डॉक्टर की फ़ीस दे पाए और उनकी, अ, लोगों की एडवाइस पे अमल करती है, एक अच्छे डॉक्टर से दिखाती है। The doctor came in a few days, कुछ दिनों में डॉक्टर आ जाता है, एंड एग्जामिन हर, और उसे अच्छे से देखता है शहीदा की माँ को। Prescribed effective but costly medicine, तो उन्हें वो, अ, बहुत ही ज़्यादा अच्छी दवाइयाँ लिख के देता है और थोड़ी सी महंगी होती है दवाइयाँ। To the questions as to what she should eat he said, तो फिर उससे जब पूछा जाता है डॉक्टर से कि इन्हें क्या-क्या खाना चाहिए, क्या खाएं ये, तो एनीथिंग, वो जवाब देते हैं anything you wish to eat, तो वो कहते हैं कि कुछ भी इनका खाने का मन हो ये आप खा सकते हैं। तो चपाती खानी हो चपाती खा लो, वेजिटेबल, मिल्क, फ्रूट एटसेट्रा, जो इनका खाने का मन करे। In addition to all this he added emphatically, emphatically Leave this dark hovel and occupy a bigger room with doors and window open. वो कहते हैं कि आगे और कहते हैं कि एक तो उन्हें कुछ भी खाना हो वो खा सकती हैं, दूसरा उन्हें एडवाइस ये करते हैं, वो भी एम्फेटिकली कहते हुए यानी कि ज़ोर देते हुए कहते हैं कि लीव, छोड़ो इस घर को, डार्क घर को, ठीक है, होवल, होवल यानी कि भद्दा सा घर, बेकार सा घर, इस घर को छोड़ो और एक अच्छा सा बड़ा सा रूम लो जहाँ पे विंडोज़ खुली हों, दरवाजे खुली हों, ताज़ी हवा आए। Sit in the sun every morning from eight to nine, हर रोज़ सुबह आठ से नौ सूरज में, सूरज की धूप में बैठो, sunshine low, sunshine and fresh air लो। ही कंक्लूडेड, वो कुल मिला के ये बात बोलता है, are more important than medicine. वो कहता है कि इन सब चीज़, ये सब चीज़ें ज़्यादा इंपॉर्टेंट है मेडिसिन से, यानी खुली हवाओं से, जो मर्जी खाना हो वो से, खुली हवाएँ और सनशाइन आपके लिए ज़्यादा बेनिफिट होगी मेडिसिन से। ये एडवाइस करता है वो doctor. The doctor and his advice became a subject of a noisy commentary among all present. जितने भी लोग प्रेजेंट होते हैं वहाँ पे सब ये आपस में बहस करने लग जाते हैं, अरे ये डॉक्टर क्या कह रहा है, ये, ये सही बात कह भी रहा है कि गलत बात कह रहा है, कि अभी तक तो जितने भी डॉक्टर आए हैं सबने नॉर्मल खाने के लिए मना किया है और इनको एक डार्क रूम में रहने के लिए कहा है जहाँ पे लाइट ना आए, रोशनी ना आए, हवा ना आए, और ये तो बिल्कुल उल्टी बात कह रहे हैं। तो कुछ आपस में लोगों की बहस होने लगी। Some favoured while others oppose opposed it. कुछ ने तो डॉक्टर का साथ दिया कि डॉक्टर सही कह रहे हैं, कुछ बोल रहे कि नहीं डॉक्टर तो सही नहीं कह रहे हैं। Exposure to the sun and air for someone affected with chronic, uh, chronic uh, cough was dangerous, an experienced lady declared. उनमें से एक औरत जो बोलती है, जो काफ़ी बुढ़िया होती है, वो बोलती है कि अरे खुली हवाएँ और सूरज में मतलब धूप में जाना, खुली हवा में जाना, वो भी ऐसी खांसी से जो बहुत ही ज़्यादा पुरानी खांसी है, कई दिनों की खांसी है, ये तो बहुत ही ज़्यादा डेंजरस होगा, एक औरत कहती है ऐसा। A younger neighbour nearly quarrelled with her over this. और उनका एक जब मतलब उन्हीं भीड़ में जो उसके आसपास खड़े होते हैं सईदा की माँ के, उनमें से एक जवान लड़का कहता है कि ऐसा थोड़ी नहीं है, वो उनसे इस बात पे बहस करने लग जाता है। क्वारल यानी छोटी मोटी लड़ाई सी हो जाती है, बहस सी हो जाती है उनमें, उन बूढ़ी अम्मा में, एक्सपीरियंस लेडी में, और वो यंग नेबर जो उनके बगल में खड़ा हुआ था। Too exhausted to participate in the debate, Saida's mother remained quiet but determined to follow the doctor's advice. Saida की मम्मी ने सोचा कि कौन इनकी बहस में पड़े, कौन इनसे बात करे, कोई फेवर में या कोई नहीं फेवर में, लेकिन सईदा की माँ ने ये सोच लिया था कि भाई मैं तो जो डॉक्टर कह रहे हैं वो करूँगी, डॉक्टर की एडवाइस मानूंगी। Forget the consequences she said at last. वो परिणाम का सोचे बगैर लास्ट में कहती है, I will carry out his instruction to the letter.
Move my bed into and next room, let me sit in the sun on my charpoy for an hour daily, for an hour. तो वो कहती है कि कुछ भी हो, मतलब तुम जो भी कह रहे हो कि नहीं लेना चाहिए, एयर नहीं लेनी चाहिए और धूप में नहीं बैठना चाहिए, परिणाम चाहे कुछ भी हो, मेरा ही तो खाट तुम ले जाओ एक बड़े से रूम में, वहाँ डाल दो और एक घंटे के लिए मुझे डेली सन में एक्सपोजर होने दो, यानी कि सूरज की रोशनी लेने दो। वो शहीदा की माँ ऐसा कहती है। It so happened that the sky remained overcast next morning. अगले दिन क्या होता है कि जो बादल होते हैं वो घिराते हैं, सूरज की रोशनी नीचे तक आ नहीं पाती, बादल छाए रहते हैं। ओवरकास्ट का मतलब है बादलों का छाए रहना, sky remained overcast. The same was the case the following day. फिर उसके अगले दिन भी ऐसा ही होता है। शहीदाज मदर वॉज डिजेक्टेड। फिर दो दिन से यही चल रहा होता है, बादल ही बादल। तो इतने में शहीदा की माँ क्या हो जाती है, डिजेक्टेड हो जाती है, यानी कि निराश हो जाती है। सी मटर मटर्ड, वो बड़बड़ाती है, बोलती है ओ लॉर्ड ऑफ माइन, ओ मेरे खुदा, मेरे भगवान, why have you ordered the sun to remain hidden, तुमने इन बादलों को क्यों, ओ सॉरी सूरज को क्यों आदेश दे दिया छुपने का। How will I ever be cured, मैं कैसे ठीक हो पाऊँगी। वो भगवान से ये गुहार लगाती है मटर्ड बड़बड़ाते हुए। Saida's was playing with her doll nearby and she heard her mother lament but keep calm. Saeeda doll के साथ खेल रही होती है अपनी गुड़िया के साथ बगल में ही। वो अपनी माँ को ऐसे, लेमेंट का मतलब होता है धीरे धीरे बोलते हुए रोना, मतलब गम में दुख में जब कोई कोई बात बोल रहा होता है तो उसकी बातें लड़खड़ा रही होती है, ऐसा लगता है कि ये रो ही रहा है। तो ये आवाज़ सुनकर जो शहीदा है वो देखकर बड़ा अफसोस करती है और वो चुप रहती है, कुछ बोलती नहीं, रिएक्ट नहीं करती, वो बगल में खेल ही रही होती है। लेटर इन द आफ्टरनून, फिर थोड़ी देर बाद दोपहर में, when she stumbled on the spot of the pale sunlight in a country yard, the rain she ran to her mother to say the sun was there. अब क्या होता है, थोड़ी देर बाद ही अचानक धूप की थोड़ी थोड़ी किरणें दिखती है। ये देखते ही जो शहीदा है वो भागते हुए जाती है अपनी मम्मी के पास और कहती है कि थोड़ी सनशाइन आ गई है, यानी धूप की किरणें आ गई हुई है, रोशनी आ गई हुई है। फिर क्या होता है, no no said everyone present, जो वहाँ पे लोग होते हैं सब कहते हैं नहीं नहीं मत जाओ, इट्स टू लेट, बहुत देर हो गई है अब, एंड चिली, के बाहर क्या है अब ठंडा मौसम हो गया हुआ है, क्योंकि उसे खांसी होती है और ठंडे मौसम में जाना सही नहीं होता खांसी के time. Your mother can't sit out there, सब बोलते हैं शहीदा को तुम्हारी मम्मी बाहर नहीं बैठ सकती।
Disheartened Saida's returned to her doll. ये सुनकर जो शहीदा होती है उदास हो जाती है और वापस अपने डॉल के पास चली जाती है। There was no sun really except for its last remnant entangled in the top branches of the family mango tree. तो लोग कहते हैं कि कोई सन नहीं है, वो तो बस उसकी रेमिनेंट्स हैं, यानी कि कुछ झलक भर यानी मात्र बची हुई कुछ रोशनी है जो अभी थोड़ी देर बाद ख़त्म हो जाएगी, वो भी रोशनी जो कि उलझी हुई है ब्रांचेस से, यानी कि जो पेड़ है आम का ट्री जो है इनमें बस थोड़ी बहुत रो इसके ज़रिए मतलब जो सूरज है वो डूब रहा है और थोड़ी बहुत किरणें ही आ रही है जो कि मैंगो ट्री से उलझती हुई आ रही है बाहर, मतलब उसमें उससे पार आ रही है। तो ये बोल रहे कि बस अब तो ख़त्म ही हो रही है धूप, तो अब जाके फ़ायदा क्या है। Now children have at their command a secret language. तो लोग समझा देते हैं उसे, फिर जो बच्चे होते हैं, यहाँ पे पोएट जो राइटर है वो कुछ बताना चाह रहे हैं, बच्चे जो होते हैं उनकी एक सीक्रेट लैंग्वेज होती है, foreign to grown grown ups all together. लेकिन जो बड़े होते हैं वो इन लैंग्वेज से अनजान होते हैं। ये कौन सी लैंग्वेज होती है बच्चों की, देखते हैं। In which they fluently communicate with trees, flowers, animal, the sun and the moon. ये वो भाषा होती है बच्चों की, कुछ बच्चे जो कुछ आपस में बात करते हैं या वो इन सीक्रेट लैंग्वेज से फ्लुएंटली बात कर सकते हैं ट्री से, फ्लावर से, एनिमल से, सन से, perhaps even with the almighty. यहाँ तक कि वो भगवान से भी बात कर सकते हैं, ऐसी उनकी सीक्रेट लैंग्वेज होती है। Using that special language Saeeda addressed her remark to the last departing ray of the sun. Saeeda क्या करती है, इसी लैंग्वेज में बोलते हुए यानी बड़बड़ाती हुई इसी कुछ बोलती है। तो हम पोएट कह रहा है, जो ये राइटर है वो ये कह रहा है कि बच्चे कुछ अपनी बड़बड़ाती हुई भाषा में कुछ कहते हैं, ये वो ट्री से, फ्लावर से, एनिमल से बात करते हैं। तो ऐसे ही शहीदा भी जब एंड में सूरज ढल रहा होता है उससे कुछ बातें करती है सरीदा, शहीदा। तो शहीदा क्या बात करती है, डियरेस्ट सिस्टर, मतलब किरणों से बातें करती है। किरणों से कहती है मेरी प्यारी बहनों, do come tomorrow, तुम कल भी आना, with lots of warmth and brightness, बहुत सारी गर्मी और उजाला लेकर। You see, तुम देख ही रहे हो, my mother is ill, मेरी माँ बीमार है, एंड नीड्स your help, और तुम्हारी हेल्प की ज़रूरत है। ये किरणों से बोलती है शईदा, ये रही शईदा, इस तरीके से किरणों से बात करती है वो। और फिर किरणें जवाब देती है, श्योरली, बिल्कुल, आंसर्ड द लाइट। लाइट उससे बात करती है, किरणें बात करती है और कहती है हाँ हाँ ज़रूर, डोंट लुक अनहैप्पी, उदास मत हो, we will be there at next fixed hour, कि कल हम दोबारा आएंगे जिस जो समय होता है हमारा आने का। फिर होता है next day. Next day early in the morning when the sprinkly sun rays embellished themselves for their journey down to earth, the sun said it's our day off again. अगला दिन होता है, सुबह सुबह जब, अ, सूरज तैयार होता है अपनी किरणें बिखेरने के लिए और अपनी जर्नी शुरू करने के लिए सुबह से शाम तक की, तब सुबह होते ही जो सूरज है वो कहता है आज भी हमारा डे ऑफ है। यानी सूरज किरणों से कहता है अपनी कि आज भी हमारा डे ऑफ है, आज भी हमारी छुट्टी है। We are staying up here, हम ऊपर ही रहेंगे यहाँ पे। किरणों से कहता है हम ऊपर ही रहेंगे। The road of the earth is blocked by an army of thick mucky clouds. वो कहता है जो हमारा रास्ता है, किरणों का जो रास्ता है मेरे तरफ, यानी सूरज से होता हुआ ज़मीन तक किरणों का जो रास्ता है वो अभी ब्लॉक हो चुका है। क्यों ब्लॉक हो चुका है? क्योंकि वहाँ पे क्या है, आर्मी है थिक मकी क्लाउड्स की, कि जो बादल हैं वो हमारे रास्ते में आ चुके हैं, तो सारी जितने भी किरणें हैं सब यहीं रुक जाओ, कोई नहीं जाएगा धरती तक, क्योंकि वो हमारे रास्ते में आ रहे हैं और वो बहुत ही ज़्यादा मक्खी यानी कि गंदे हैं बादल, तो इससे गुजर के नहीं जाना है। सूरज ये कह देता है अपनी किरणों से। The little rays so much wanted to go down for a lark but they remained quiet. जो रे होती है, जो किरणें होती है, वो बहुत उत्साहित होती है कि हमें, हमें तो नीचे जाना है, लेकिन जब वो सूरज की बात सुनती है तो सारी किरणें चुप हो जाती हैं, कुछ नहीं कहती। वन ऑफ देम, उनमें से एक थॉट, दो, उनमें से एक, दो, who who had made a pact with little Saeeda, उनमें से एक किरण, किरण जो होती है, जो अगले दिन, पिछले दिन सईदा से उसने पैक्ट कर लिया होता है, समझौता कर लिया होता है, वो कहती है सर, यानी सूरज से कहती है sir I can't stay back, मैं यहाँ नहीं रह सकती। I have given my word to Saeeda, मैंने सईदा को प्रॉमिस किया है, वादा किया है, हुज मदर इज़ इल, जिसकी माँ बीमार है, एंड नीड्स आवर हेल्प, जिसे हमारी हेल्प चाहिए। I will pierce through the cloud to reach Saeeda's courtyard, मैं इन बादलों को छेद करती हुई नीचे तक चली जाऊंगी। कहाँ पे? सईदा के कोर्टयार्ड में, यानी कि सईदा के आंगन में।
How else will her mother be cured, और इसी तरीके से, यानी कि और किस तरीके से उसकी माँ ठीक होएगी, हमारी किरणों की ज़रूरत है, हम जाएंगे वहाँ किरणें तभी वो उसकी माँ ठीक हो पाएगी। हेयरिंग दिस, ये सुनकर, all the rays nearly staged a revolt against their father the sun. तो ये उसकी बात सुन के, अ, जो एक छोटी किरण होती है, छोटी रे की बात सुन के बाकी जो और रे होती है वो भी विरोध करने लग जाती है। हाँ हाँ सही कह रही है, सही कह रही है ये, हाँ जो उसके फादर होते हैं वो कह, मतलब वो सब कहते हैं कि हाँ पिताजी हमें जाने दीजिए। सन उनका फादर होता है किरणों का। तो किरणें विद्रोह कर देती है कि नहीं हमें तो जाना है, क्योंकि सईदा की माँ बीमार है तो हमें वहाँ पे नीचे पहुँचना है, क्योंकि एक किरण ने, हमारी बहन ने उसके साथ समझौता कर लिया था। Fancy staying back again, they said in a single voice. What, uh, what will the people of the earth say about us. तो सब लोग कहने लगते हैं, सारी किरणें कहने लगती है कि बताओ, सब एक ही स्वर में चिल्लाने लगती है, मतलब सारी एक साथ बोलने लगती है कि लोग क्या बोलेंगे, धरती के, धरती के लोग हमारी बुराई करेंगे, वो क्या बोलेंगे। That we of, uh, we of the heavens have turned liars, कि हम जितने भी, अ, ये स्वर्ग में रहने वाले लोग हैं, स्वर्गीय लोग हैं, हम सब तो झूठे हैं। सब लोग ऐसे ही कहने लगे हैं क्योंकि मैंने तो वादा कर दिया था और वो वादा निभाएंगे नहीं हम, तो लोग हमें झूठा कहने लगेंगे। सभी किरणें ये विद्रोह करने लगती है, बोलने लगती है। The sun रिलेंटेड, जो सूरज होता है, सूरज को झुकना पड़ता है आखिरकार और उनकी बात माननी पड़ती है। तो फिर सूरज कहता है प्लीज्ड योरसेल्फ, सब खुश हो जाओ। He said, सूरज कह, सूरज ने ऐसा कहा, mind your clothes though the clouds are mucky, अपने कपड़ों का ध्यान रखना क्योंकि जो बादल हैं वो गंदे हो रहे हैं। नेवर माइंड our clothes, कि चिंता मत करो हमारे कपड़ों की। वी कैन ऑलवेज चेंज, हम दोबारा इसे बदल लेंगे। बट गो वी मस्ट, पर हमारा जाना बहुत ज़रूरी है। And the ray rushed toward the earth, फिर जो किरणें हैं वो अचानक जल्दी से, रश का मतलब होता है जल्दी से जाना, जल्दी से जाती हैं अर्थ की तरफ। The clouds stood guard between them and Saida's courtyard, तो जो क्लाउड्स हैं उनके बीच से होते हुए किरणें निकलती हैं और कोर्टयार्ड में यानी कि आंगन में पहुंच जाती है सईदा के। The little ray focused their heat and they had enough of it on a battalion of the clouds. जो एक छोटी किरण होती है वो अपनी गर्मी बरकरार रखती है, फोकस रखती है अपनी हीट पर, और वो जो क्लाउड्स के भीतर में से बैटल और बटालियन, सॉरी बैटल बोल दिया मैंने, बटालियन ऑफ क्लाउड्स, क्लाउड्स की जो बटालियन होती है, जो सैनिक होते हैं क्लाउड्स के, उनके बीचों में से जारी होती है। Which had to flee from its post, the rays got through shooting past and, uh, bewildered clouds, they were already late. तो क्योंकि उन उनसे बहस करने का टाइम नहीं होता बादलों से, तो किरणें बिल्कुल उनको चीरते फाड़ते हुए निकलती है बिना किसी टाइम वेस्ट किए, क्योंकि पहले ही उनका टाइम काफ़ी वेस्ट हो चुका था। Saeeda saw the whole host, Saeeda उन सारी सहेलियों को देखती है, अपने सारी किरणों को देखती है, सारे मेहमानों को देखती है जितनी किरणें आती है। ऑफ देम अप्रोचिंग, के उसकी तरफ आते हुए। And her heart leap with joy, उसका दिल खुशी से भर उठता है। She shouted, वो चिल्लाती है, अम्मा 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 करके चिल्लाती है। The sun is here, सूरज निकल गया। कम आउट, बाहर आओ। The old lady's eyes welled up with the tears of gratitude, जो बूढ़ी औरत थी उसकी आंखें भर आई खुशी के मारे। Her charpoy was placed in the courtyard and she sat on it for an hour. फिर क्या उसकी जो खाट थी उसको चरपाई को उठाया और धूप की तरफ ले आई और एक घंटे तक वो उसी में आराम करी। रिसेलिंग अगेंस्ट बोल्स्टर्स, उसने आ, क्या नाम है काफ़ी देर तक धूप सेकी वहाँ पे और रेस्ट किया। It had been months since she had felt the sun on her hands and face, breathed in fresh air. कई महीने बीत गए थे कि जब उसने सूरज की किरणें अपने हाथों पे और चेहरों पे महसूस करी और ये खुली सांसें, खुली हवा, ताज़ी air Lee. She thought she was in a new world. उस जो शहीदा की माँ थी उसने ये सोचा कि मैं तो एक नई दुनिया में आ गई हूँ। Though pale her face glowed and her eyes shone bright. हालांकि उसके चेहरा पीला पड़ गया हुआ था, आ, बिल्कुल पेल का मतलब है बिल्कुल कलरलेस हो जाना, पीला पड़ जाना, बिल्कुल चेहरे के जो कलर होता है रेडनेस वो बिल्कुल ख़त्म हो जाना। हर फेस ग्लोड, उसका चेहरा खिल उठा। हालांकि उसका चेहरा बिल्कुल मुरझा चुका था, बिल्कुल कलरलेस हो चुका था, फिर भी उसका चेहरा ग्लो करने लगता है, शाइन करने लगता है। हर हाई शॉन ब्राइट, और उसकी आंखें चमक उठती है। She saw her child too bathed in sunlight, उसने अपने बच्ची को भी देखा यानी सईदा को भी देखा सनलाइट में आते हुए, सन बाथ लेते हुए। बात सन बाथ कहते हैं कि सूरज की रोशनी में नहाना, मतलब वैसे नहाना नहीं, पानी लेके सूरज की रोशनी से ही नहाना, सूरज की रोशनी को अपने शरीर पर लेना। एंड किस्ड हर, और अपनी बेटी को उसने चूमा। The morning air brought in a new fragrance from nearby flowers, और जो फ्लावर्स थे, जो वहाँ आसपास जितने भी फूल थे, उनमें भी नई खुशबू आ चुकी थी इस सूरज की किरणों की वजह से। The birds chanted a new tune, और जो चिड़िया थी वो नई चहचही मचा रही थी, चहचहा रही थी। Shaida's mother felt better already, Shaida की माँ को और अच्छा लगने लगा। She is fully recovered now, अब वो बिल्कुल पूरी तरीके से ठीक हो चुकी थी। But she still follow the doctor's advice, लेकिन वो फिर भी डॉक्टर की एडवाइस मान रही थी, जो जो डॉक्टर ने मेडिसिन दी थी खाने के लिए। An hour of sunlight and lungfuls of fresh air every day, वो ये हालांकि वो काफ़ी रिकवर हो चुकी थी, लेकिन फिर भी वो डेली ये चीज़ करती थी, सनलाइट लेती थी, फ्रेश एयर लेती थी हर दिन डॉक्टर के कहने पर। तो स्टोरी आपको स्टूडेंट्स अच्छी लगी तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप फेमस कीजिए ताकि और लोगों की हेल्प हो सके। मैं मिलूँगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में।